bhaskarlogy में स्वागत है आप सभी का। आज हम भूगोल और सामान्य ज्ञान का एक महत्वपूर्ण चैप्टर करने वाले हैं, भारत के बंदरगाह। बंदरगाह का मतलब भारत के तटों में स्थित ऐसा व्यापारिक केंद्र जहां से भारत अन्य देशों के साथ समुद्र के रास्ते अंतर्राष्ट्रीय व्यापार करता है। कहने का मतलब है आयात या निर्यात करता है। इस टॉपिक से बहुत सारे प्रश्न लगभग हर एग्जाम्स में आते रहे हैं, तो इन प्रश्नों का प्रारूप मैंने आपके लिए वीडियो शॉर्ट्स में अपलोड किया हुआ है, जिसमें से अधिकतर प्रश्न एग्जाम्स में आए हुए हैं, तो उसी के अनुरूप आपको अपनी तैयारी रखनी है। अब चूंकि भारत_के_बन्दरगाह भारतीय समुद्री तटों पर स्थित है, तो इसीलिए मैंने आपके लिए भारतीय तटों के नाम से संबंधित एक क्लास ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, आप उसे भी देख सकते हैं। भारत_के_बन्दरगाह, देखिए भारत में कुल तेरह बड़े बंदरगाह हैं। हालांकि दो सौ से अधिक छोटे और मध्यम क्लास के बंदरगाह भी हैं, लेकिन हम सिर्फ बड़े बंदरगाहों के बारे में ही अध्ययन करेंगे। तो जैसे कि मैंने बताया, भारत के पास कुल तेरह बंदरगाह हैं, जिनमें से बारह बंदरगाह जो हैं भारत सरकार के अधीन कार्यरत हैं, जबकि एक बंदरगाह सहकारी समिति के द्वारा संचालित है। वह कौन सा बंदरगाह है, हम आगे देखने वाले हैं। तो बंदरगाह में सबसे पहले तो आप देख लीजिए कि बंदरगाहों की स्थिति या अवस्थिति कहाँ पर है, मतलब किस राज्य में स्थित है, क्योंकि पहला प्रश्न तो यही बनता है कि कौन से बंदरगाह किस राज्य में स्थित है, इससे संबंधित सही जोड़े के रूप में या फिर डायरेक्ट पूछा जाता है।
सबसे पहले कच्छ की खाड़ी के पास गुजरात में कांदला बंदरगाह है। फिर आगे बढ़ेंगे महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में दो बंदरगाह हैं, एक तो है मुंबई बंदरगाह और दूसरा है न्हावा शेवा बंदरगाह। मुंबई बंदरगाह और न्हावा शेवा दोनों महाराष्ट्र में है। इसके बाद गोवा में, जैसे नाम से स्पष्ट है, मार्मा गोवा बंदरगाह। इसके बाद कर्नाटक में आपका मिलेगा न्यू मंगलौर बंदरगाह है। इसके बाद केरल, केरल में कोची या कोचिन बंदरगाह है।
इसके बाद हम पूर्व क्षेत्र में आ जाते हैं, नीचे से शुरू करते हैं। पूर्व क्षेत्र में आपका जो तमिलनाडु है वहाँ पर तीन बंदरगाह है। सबसे पहले तूतीकोरिन बंदरगाह, फिर चेन्नई बंदरगाह। चेन्नई बंदरगाह के जस्ट थोड़े से ऊपर में कुछ ही दूरी पर एन्नोर बंदरगाह है। यही वो एकमात्र बंदरगाह है जो कि सहकारी समिति के द्वारा संचालित है। इसके बाद हम चलेंगे आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम बंदरगाह है, बहुत बड़ा बंदरगाह है, भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है, लगातार क्वेश्चंस में आते रहे हैं। इसके बाद ओडिशा, ओडिशा में पारादीप बंदरगाह है। और अंत में जो बारहवें नंबर पे जो बंदरगाह है वो है कोलकाता बंदरगाह, जो कि वेस्ट बंगाल में है। और आप देखें लास्ट वाला तेरहवां नंबर का जो बंदरगाह है, नवीनतम बंदरगाह है, और यह है पोर्ट ब्लेयर में। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का जो राजधानी है पोर्ट ब्लेयर, उस पोर्ट ब्लेयर में ही भारत का तेरहवां और नवीनतम सबसे बड़ा बंदरगाह है। यह अंडमान में स्थित है। तो ये रहे भारत के राज्यों की आधार पर बंदरगाहों की स्थिति। हम देखे हैं कि गुजरात में कांदला, महाराष्ट्र में मुंबई न्हावा शेवा, गोवा में मार्मा गोवा, कर्नाटक में न्यू मंगलोर, केरल में कोच्चि, तमिलनाडु में तीन बंदरगाह हमने देखा, तूतीकोरिन, चेन्नई और एन्नोर। आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम, उड़ीसा में पारादीप और वेस्ट बंगाल में कोलकाता। इसके साथ ही दो तीन बंदरगाह और देखें, जैसे वेस्ट बंगाल में, वेस्ट बंगाल में कोलकाता के साथ ही एक और बंदरगाह है जिसका नाम है हल्दिया बंदरगाह। हल्दिया एक सिटी का नाम है एक्चुअल में, और सिटी जो है वो इंडस्ट्रियल सिटी रहा है शुरू से। तो कोलकाता के साथ ये हल्दिया बंदरगाह दोनों ही एक साथ काम करते हैं, दोनों से ही लगभग एक साथ व्यापार होता है। आप इसे कह सकते हैं संयुक्त रूप से संयुक्त बंदरगाह कह सकते हैं। इसके बाद हम चलेंगे तमिलनाडु। तमिलनाडु में क्या है, तूतीकोरिन बंदरगाह था। तूतीकोरिन बंदरगाह का जो भार है उसे कम करने के लिए एक और नई बंदरगाह की स्थापना की गई जिसका नाम है न्यू तूतीकोरिन बंदरगाह। यह केरल तट पे तमिलनाडु पे है। और इसके बाद एक बंदरगाह है दाहेज बंदरगाह, ये है, ये है आपका गुजरात में। दाहेज बंदरगाह से विभिन्न प्रकार का जो केमिकल्स है वो एक्सपोर्ट किया जाता है। तो क्वेश्चन में बहुत बार ये पूछा जा चुका है दहेज, आपको वो चीज़ याद रखना है कि दहेज बंदरगाह गुजरात में है और केमिकल्स का एक्सपोर्ट के लिए ये प्रसिद्ध है। कांदला बंदरगाह का नामकरण अभी चेंज करके इसका नाम दीनदयाल बंदरगाह कर दिया गया है। यह कच्छ की खाड़ी में स्थित है, आपको पता है, और एकमात्र वो बंदरगाह है जो पूर्णतः ज्वारी है, ज्वारी बंदरगाह।
मुंबई बंदरगाह पश्चिमी तट का सर्वाधिक बड़ा बंदरगाह है और सबसे अधिक व्यापार इसी केंद्र से होता है। पेट्रोलियम पदार्थ का जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट है सबसे अधिक मात्रा में होता है यहाँ पर। और आपको पता है कि मुंबई के पास ही मुंबई हाई करके एक जगह है जहाँ से पेट्रोलियम पदार्थों का, यहाँ पेट्रोलियम संयंत्र है। तो आपको याद रखना है कि पेट्रोलियम पदार्थ का एक्सपोर्ट इंपोर्ट कहाँ से अधिक होता है, मुंबई से होता है। मुंबई बंदरगाह के बोझ को कम करने के लिए एक और नई बंदरगाह की स्थापना की गई जिसका नाम है न्हावा शेवा बंदरगाह, या आप कह सकते हैं जवाहरलाल नेहरू पोर्ट के नाम से इसे जाना जाता है। सबसे बड़ा यह कंटेनर पोर्ट है, आधुनिक सुविधाओं से लैस है और शक्कर का निर्यात होता है यहाँ से। गोवा में एक नदी है जिसका नाम है जुआरी नदी। इस जुआरी नदी के मुहाने पर एक बंदरगाह है जिसका नाम है मार्मा गोवा। यहाँ से सबसे अधिक आयरन का निर्यात किया जाता है। फिर हम चलेंगे न्यू मंगलोर बंदरगाह। न्यू मंगलोर बंदरगाह कर्नाटक में स्थित है और यह कृत्रिम बंदरगाह है, आर्टिफिशियल पोर्ट है। कंक्रीट की दीवार समुद्र में बनाकर इस बंदरगाह को बनाया गया है। कोची बंदरगाह, कोची को ही के नाम से भी जाना जाता है। कोची बंदरगाह केरल में है और भारत है जो कि झील पर निर्मित है। यहाँ सबसे अधिक शिपयार्ड निर्माण होता है, तो सबसे बड़ा शिपयार्ड निर्माण पोर्ट भी आप इसे कह सकते हैं। फिर भारत के ये हो गए पश्चिमी तट के बंदरगाह। अब चलते हैं पूर्व तट के बंदरगाह की ओर। सबसे पहले कोलकाता बंदरगाह। कोलकाता बंदरगाह एक ऐसा बंदरगाह है जो नदी पर स्थित है। वेस्ट बंगाल में हुगली नदी है, उस नदी पर स्थित है आपका कोलकाता बंदरगाह और हल्दिया बंदरगाह, दोनों ही बंदरगाह नदी पर स्थित हैं। यहाँ से भारी सामान का निर्यात होता है और साथ ही साथ जूट, पटसन और धान का भी निर्यात इस केंद्र से या इस बंदरगाह से होता है। फिर पारादीप बंदरगाह, पारादीप बंदरगाह उड़ीसा में है, ये हमने देखा था कि उड़ीसा में है। यहाँ से उर्वरक, यहाँ से उर्वरक का निर्यात होता है। फिर आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम बंदरगाह, इसकी स्थापना 1933 में हुई। यह भारत का सबसे बड़ा गहरा, यह भारत का सबसे गहरा पोर्ट है और प्राकृतिक रूप से सबसे बेस्ट पोर्ट के रूप में जाना जाता है। यहाँ से, यहाँ से छत्तीसगढ़ का आयरन जापान को निर्यात किया जाता है। फिर एन्नोर बंदरगाह, एन्नोर, चेन्नई और तूतीकोरिन ये तीनों ही बंदरगाह तमिलनाडु में है। तो एन्नोर बंदरगाह का नाम कामराज पोर्ट के रूप में भी जाना जाता है, केपीएल के रूप में जाना जाता है। यह पहला कंप्यूटराइज्ड पोर्ट है और सहकारी समिति के द्वारा संचालित एकमात्र पोर्ट है।
चेन्नई बंदरगाह। चेन्नई बंदरगाह भारत का सबसे प्राचीन बंदरगाह है और कृत्रिम बंदरगाह है। यह समुद्र के अंदर अवस्थित है। इसका पूर्व नाम मद्रास पोर्ट है। मद्रास का नाम बाद में बदलकर चेन्नई कर दिया गया तो इसका भी नाम अब चेन्नई बंदरगाह हो गया है। तूतीकोरिन बंदरगाह। तूतीकोरिन बंदरगाह को चिदम्बरनार पोर्ट के रूप में भी जाना जाता है। भारत सरकार का सेतु समुद्रम परियोजना इस बंदरगाह संचालित है और यह मन्नार की खाड़ी में स्थित है। आपको याद रखना है, मन्नार की खाड़ी में स्थित एकमात्र बंदरगाह कहें तो तूतीकोरिन बंदरगाह। और तूतीकोरिन बंदरगाह की सहायता के लिए मैंने आपको एक एक्स्ट्रा बंदरगाह बताया, न्यू तूतीकोरिन, इसके हेल्प के लिए बनाया। मैंने क्या किया है आपको याद रहे करके थोड़ा सा मैंने इसमें मार्किंग की है, तो वो चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान रखें। जिसको भी मैंने बॉक्स में घेरा हुआ है आप समझिए कि वो कृत्रिम बंदरगाह है। यहाँ पर आप देखें कोची बंदरगाह को मैंने झील से बनाने की कोशिश की है, तो झील पर निर्मित है, आपको याद रहेगा। न्यू मंगलोर भी कृत्रिम है, यहाँ पर मैंने एक दीवार बनाई है, कंक्रीट की दीवार, कोशिश की है आपको चीज़ें हिंट में याद रहे। मुंबई बंदरगाह को सबसे बड़ा बनाया है, आप देख रहे हैं कि बड़ा हुआ है। कांदला बंदरगाह ज्वारी रूप में बनाया है और विशाखापट्टनम को मैंने इस तरह से एक साइन किया है जो कि आपको याद दिलाएगा कि ये सबसे गहरा बंदरगाह है। यहाँ से मैंने आयरन को भी एक्सपोर्ट कराया है। पारादीप में एनपी की, पारादीप से मैंने उर्वरक निर्यात के संकेत के लिए एनपीके लिखा हुआ है। उर्वरक को नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम का जो उर्वरक होता है इसको संकेत के रूप में मैंने दर्शाया हुआ है। तो आपको इसी तरह से इसी तरह से आपको इसे याद रखना है। आप अपने रफ में इसे बनाइए या अपने नोट्स में बनाइए और उसे याद करिए। और उसके साथ ही अब जो मैंने क्वेश्चन दिया हुआ है उसको आप हल करके देखिए। इसके साथ ही आपको ये भी जानना जरूरी है कि आखिर बंदरगाहों का hinter प्रदेश या पश्च प्रदेश या प्रभाव क्षेत्र क्या होता है, क्योंकि उसी से पता चलता है कि किस क्षेत्र का व्यापार किस बंदरगाह से होना है, किस राज्य का व्यापार किस बंदरगाह से होना है। आप अक्सर यदि छत्तीसगढ़ का स्टडी करते हैं तो आपको, आपने देखा होगा, आपने, आपको रटवाया गया होगा कि छत्तीसगढ़ से आयरन का एक्सपोर्ट विशाखापट्टनम बंदरगाह के द्वारा किया जाता है। लेकिन क्यों विशाखापट्टनम के द्वारा ही किया जाता है, क्या नज़दीक है उसलिए, तो पारादीप से क्यों नहीं किया जाता? तो इस तरह से आपको ये समझ में आएगा कि पश्चिम प्रदेश या प्रभाव क्षेत्र, hinter रीजन या hinter जोन, तो उसको समझते जाना है। मैंने यहाँ पर ड्रॉ करने की कोशिश की है, आप उसे एक बार देखेंगे तो वो चीज़ याद हो जाएगा। इसमें से भी क्वेश्चन, ना केवल इसमें से क्वेश्चन बना सकते हैं आप, बल्कि जहाँ लिखने का हो वहाँ पर आप बहुत अच्छे से लिख सकते हैं या समझ सकते हैं या समझा भी सकते हैं। तो आज की क्लास में बस इतना है। आप।